नियोजित शिक्षकों का सरदर्द बना बिहार सक्षमता परीक्षा। नमस्कार और आदाब आप तमाम दर्शक बंधुओं को, मैं हूं एसके चौधरी। दोस्तों, जिस दिन से निवर्तमान एसीएस के के पाठक ने शिक्षकों के लिए सक्षमता परीक्षा का प्रावधान लागू किया था, उसी दिन से शिक्षकों का सरदर्द शुरू हो गया था। इसीलिए शिक्षकों ने इसका पुरजोर विरोध भी किया था। यहाँ तक कि शिक्षकों ने इसका आवेदन करने से इनकार कर दिया था। यहाँ तक कि शिक्षकों ने सरकार के सामने यह अपनी शर्त रखी थी कि सरकार पहले अपनी स्थिति स्पष्ट करे कि सक्षमता परीक्षा उत्तीर्णता के बाद शिक्षकों को कौन सी सुविधा मुहैया कराई जाएगी। लाख कोशिशों के बावजूद भी शिक्षक सक्षमता परीक्षा में भाग नहीं लेना चाहते थे। इसके लिए शिक्षकों के ऊपर एक से बढ़कर एक दबाव बनाए गए। शिक्षकों को बार बार सक्षमता परीक्षा में शामिल होने के लिए शिक्षा विभाग द्वारा मजबूर किया गया और अंतःगत्वा मजबूर होकर बिहार के तमाम नियोजित शिक्षकों ने सक्षमता वन का फॉर्म आवेदन करना शुरू किया। शिक्षक कदापि इस परीक्षा में शामिल नहीं होना चाह रहे थे, लेकिन शिक्षा विभाग ने जबरन कभी उन पर दबाव बनाकर तो कभी राजकर्मी जैसे लॉलीपॉप दिखाकर उनको सक्षमता परीक्षा में शामिल होने हेतु मजबूर किया। फिर भी बिहार के शिक्षकों ने सक्षमता परीक्षा को चुनौती दी। उन्होंने कोर्ट का सहारा लिया ताकि हमें बिना सक्षमता परीक्षा के बदौलत ही तमाम सुविधाएं मिल जाए। लेकिन बिहार सरकार की शिक्षा विभाग भी कम नहीं नजर आ रही थी। वो भी बिहार के नियोजित शिक्षकों को सक्षमता परीक्षा के नाम पर कोर्ट तक घसीटने में कोई कसर नहीं छोड़ी और उन्होंने कोर्ट को यह हवाला दिया कि जो शिक्षक नियोजित बने रहना चाहते वो बने रहेंगे और सक्षमता परीक्षा में भाग लेकर जो विशिष्ट शिक्षक बनना चाहते हैं वो बन सकते हैं। दोस्तों, sakshamta pariksha phase 1 में कुल एक लाख सतासी हजार शिक्षकों ने सफलता प्राप्त की और इस उम्मीद से सफलता प्राप्त की कि बिहार के इन तमाम शिक्षकों के ऊपर कई प्रकार के सवाल उठाए जा रहे थे कि शिक्षकों में वो योग्यता नहीं है, कि शिक्षकों के पास वैसी डिग्रियां नहीं है, जिसके कारण ही शिक्षक सक्षमता परीक्षा में भाग नहीं लेना चाहते। इन तमाम बिंदुओं को खारिज करते हुए बिहार के शिक्षकों ने सक्षमता परीक्षा में फॉर्म भरकर उस परीक्षा में भाग लिया और सफलता प्राप्त की। लेकिन इसका परिणाम क्या आया कि बार-बार सक्षमता पास शिक्षकों को जिस मुद्दे को लेकर सक्षमता का आयोजन किया गया था, उस मुद्दे पर ही विभाग द्वारा कदम उठाए जाने को लेकर आवाज़ उठाना पड़ रहा है। यानी सक्षमता परीक्षा लेकर बिहार सरकार और शिक्षा विभाग तमाम शिक्षकों को राजकर्मी का दर्जा देना चाह रही थी और साथ ही साथ उन्हें विशिष्ट शिक्षक में समाहित करना चाह रही थी। अब जब शिक्षकों ने सक्षमता परीक्षा उत्तीर्ण कर लिए, उसके बाद शिक्षा विभाग अपने दायित्व को ही भूल गई। अब वो अपनी भूमिका भूल गई है कि जो शिक्षक सक्षमता उत्तीर्ण हो चुके आखिर उनके लिए हमें क्या करना है? सरकार विशिष्ट शिक्षक बनाने जा रही थी तो आखिर विशिष्ट शिक्षक कब बनाएगी? सरकार राजकर्मी का दर्जा देने जा रही थी तो आखिर राजकर्मी का दर्जा कब दी जाएगी? वे तमाम शिक्षक जो अपने माता-पिता और परिवार से सैकड़ों किलोमीटर दूर रहकर आज नौकरी कर रहे हैं, परिवार से नहीं मिल पा रहे, वैसे शिक्षकों ने मजबूर होकर सक्षमता परीक्षा इसलिए दिए थे ताकि उन्हें अपने परिवार से मिलन हो जाए, ताकि वो अपने माता-पिता की अंत समय में सेवा कर सके, ताकि वो अपने परिवार के साथ अंत समय का वो पल बिता सके। लेकिन शिक्षा विभाग तमाम बिंदुओं को खारिज करती नजर आ रही है। ना उनका ध्यान बिहार के उन तमाम शिक्षकों पर है जिन्होंने सक्षमता उत्तीर्ण कर ली है, और ना ही उनका ध्यान उन तमाम शिक्षकों पर है जो sakshamta phase 2 में आवेदन कर रखे हैं। तो आखिर जब दोनों में से किसी के भी ऊपर बिहार सरकार की शिक्षा विभाग की नज़र ही नहीं है तो हर हाल में सक्षमता परीक्षा की मान्यता ही अब समाप्त कर देनी चाहिए। और चाहिए कि अविलंब जो पुरानी नीति थी जिसके आधार पर सॉफ्टवेयर का निर्माण करने की बात कही गई थी, उसके आधार पर तमाम शिक्षकों को ट्रांसफ़र कर दिया जाए जो अपना ट्रांसफ़र चाहते हैं, यानी ऐच्छिक ट्रांसफ़र किया जाए। साथ ही साथ बिना कोई सक्षमता परीक्षा के आधार पर, साथ ही साथ बिना कोई पैमाने के आधार पर बिहार के तमाम शिक्षकों को राजकर्मी का दर्जा देते हुए पूर्व की सेवा सहित उन्हें विशिष्ट शिक्षक की श्रेणी में शामिल किया जाए। यही सरकार के लिए अंतिम नीति बनती है, क्योंकि सरकार और शिक्षा विभाग हर बिंदुओं पर फिसड्डी साबित हो रही है। ना तो सक्षमता उत्तीर्ण शिक्षकों के लिए उनके द्वारा कोई कदम उठाया जा रहा और ना ही sakshamta phase 2 में भाग लेने वाले शिक्षकों के लिए कोई कदम उठाया जा रहा। बार-बार सक्षमता परीक्षा की तिथि में ही बदलाव कर दिया जाता है। आखिर इसके पीछे का मकसद क्या है शिक्षा विभाग की, कम से कम उसे उजागर जरूर करना चाहिए। अगर उन्हें दिक्कतें हैं तो ये बातें भी शिक्षकों के सामने रखा जाना चाहिए कि हम किन बिंदुओं पर फंसते नजर आ रहे हैं। और फंसने की बात भी वाजिब है दोस्तों कि बिहार के तमाम शिक्षकों को पूर्व की सेवा के आधार पर ही शिक्षा विभाग को राजकर्मी का दर्जा देना होगा और उनके लिए नई सेवा का प्रावधान कहीं से सटीक ही नहीं बैठता है। शिक्षा विभाग सक्षमता परीक्षा तो ले ली, लेकिन सक्षमता परीक्षा के बाद खुद ब खुद ही अपने बुने हुए जाल में ही फंस गई है। हर हाल में शिक्षकों को फंसाने वाली शिक्षा विभाग को अपने सही रास्ते पर चलकर उनकी सेवा निरंतरता के आधार पर ही उन्हें राजकर्मी का दर्जा प्रदान करना होगा और साथ ही उन्हें एक बहुत बड़ा वित्तीय लाभ भी प्रदान करना होगा, क्योंकि 20 वर्षों की सेवा, 10 वर्षों की सेवा, 5 वर्षों की सेवा कभी बर्बाद नहीं हो सकती, वह संविधान के पन्नों में लिखा है और उसी को चैलेंज देकर के के पाठक नई सेवा में परिणत करना चाह रहे थे, जिस कारण दिक्कतें हो रही है शिक्षा विभाग को। तो अंत समय में चुनावी मुद्दा ना बनाते हुए सक्षमता परीक्षा उत्तीर्ण शिक्षकों या फिर सक्षमता आवेदन करने वाले तमाम शिक्षकों पर कुछ नई रणनीति लाते हुए शिक्षकों के समस्या का समाधान किया जाना चाहिए। दोस्तों, उधर सक्षमता उत्तीर्ण शिक्षकों के द्वारा जब सक्षमता phase 2 की परीक्षा रद्द हो जाती है तो सवाल उठाया जाने लगता है कि आखिर फेज 1 वाले शिक्षकों की पोस्टिंग कब होगी। उनके द्वारा ये सवाल उठाई जाती कि सबसे पहले फेज 1 वालों का पोस्टिंग होना चाहिए, तो वहीं फेज 2 वालों का कहना होता है कि सबसे पहले phase 2 की परीक्षा हो जाए, उसके बाद ही एक साथ विद्यालय पोस्टिंग किया जाए। दोस्तों, हम कहना चाहेंगे कि बिहार विशिष्ट शिक्षक नियमावली 2023 में ये बात का प्रावधान किया गया था और इन्हीं शर्तों के आधार पर सक्षमता परीक्षा का आयोजन किया गया था कि सक्षमता परीक्षा उत्तीर्ण होने के पश्चात जो शिक्षक सफलता प्राप्त करेंगे उन्हें नई पोस्टिंग की जाएगी और नए विद्यालय में पदस्थापन के साथ ही वे विशिष्ट शिक्षक कहलाना शुरू हो जाएंगे और नए विद्यालय में पदस्थापन के बाद सारे विशिष्ट शिक्षकों का एक अलग से जिला संवर्ग बनाया जाएगा और उस संवर्ग में ही एक पत्र के माध्यम से कनीय और वरीय का निर्धारण किया जाएगा। दोस्तों, इन बिंदुओं के आधार पर मेरा कहना है कि किन्हीं बिंदुओं के मन में अगर यह आशंका होगा कि पहले सक्षमता उत्तीर्ण शिक्षकों का विद्यालय आवंटित हो जाता है तो वो वरीय हो जाएंगे, यह कहीं से भी औचित्य नहीं बनता, क्योंकि नियमावली में ऐसा प्रावधान नहीं किया गया है। सारी विशिष्ट शिक्षक ही बनते हैं अगर नियोजित शिक्षक, तो शिक्षकों को यह बिल्कुल आश्वस्त हो जाना चाहिए कि हर हाल में पूर्व की नियुक्ति ही उन शिक्षकों के वरीयता का निर्धारण का आधार बनेगा। नए शिक्षकों की नई नियुक्ति इस मामले में वरीय और कनीय का आधार कभी नहीं बनेगा। इसलिए तमाम शिक्षकों को कम से कम वरीय और कनीय की बातों को समाप्त करते हुए सिर्फ व सिर्फ एक मुद्दे पर सरकार से लड़नी चाहिए और यह मांग करनी चाहिए कि सरकार जिस नीति के अनुसार शिक्षकों की परीक्षा ली थी और शिक्षकों ने जो परीक्षा में सफलता प्राप्त की है, आखिर सरकार उन उद्देश्यों की पूर्ति करे और शिक्षकों को अपना हक और अधिकार प्रदान करे। अन्यथा शिक्षक ऐसा न हो कि मजबूर होकर सक्षमता परीक्षा का ही बहिष्कार कर दे और सरकार द्वारा उठाए जाने वाले हर गलत नीतियों का विरोध करना शुरू कर दे, क्योंकि इंतजार की भी एक सीमा होती है। अगर शिक्षकों को ज़्यादा दिनों तक इंतजार कराया जाता है तो ऐसा न हो कि सक्षमता परीक्षा यूं का यूं रखा रह जाए और शिक्षक अपने विद्यालय में ही बने रहने का अपना मन बना ले। इसलिए शिक्षा विभाग को अविलंब अपना निर्णय का खुलासा करना चाहिए कि आखिर शिक्षा विभाग चाहती क्या है। शिक्षा विभाग अगर तमाम नियोजित शिक्षकों की सक्षमता परीक्षा को चुनावी मुद्दा बनाना चाहती है तो सरकार और शिक्षा विभाग को कम से कम इन बिंदुओं पर सौ बार सोच लेना होगा कि शिक्षक कदापि विधानसभा चुनाव से सक्षमता परीक्षा को जोड़ा जाना स्वीकार नहीं करेंगे। जिस उद्देश्य को लेकर सरकार सक्षमता परीक्षा को विधानसभा चुनाव मुद्दा से जोड़ेगी, हो न हो बिहार के शिक्षक उसका उल्टा ही परिणाम वर्तमान सरकार के लिए खड़ा कर दे। इसलिए सरकार से भी अपील होगा और सरकार से भी यह आग्रह होगा कि सक्षमता परीक्षा के मुद्दे को विधानसभा चुनाव से नहीं जोड़ते हुए सबसे पहले शिक्षकों को, सबसे पहले जिस उद्देश्य को लेकर सक्षमता परीक्षा का आयोजन किया गया था उन उद्देश्यों की पूर्ति की जानी चाहिए, ताकि शिक्षक अपने आप को यह कहने को मजबूर नहीं हो कि आखिर शिक्षा विभाग द्वारा बार-बार शिक्षकों को ही ठगा जा रहा। वैसे शिक्षकों को मौका मिल जाएगा जो अपने माता-पिता से दूर है, वैसे शिक्षकों के लिए मौका मिल जाएगा जो अपने परिवार से दूर है, और वैसे शिक्षकों को बहुत बड़ा अवसर मिल जाएगा जो आज भी आधे वेतन पर नौकरी करने को मजबूर है। और उन शिक्षकों में है बीएड वन टू फाइव योग्यताधारी शिक्षक, जिनका ना तो ग्रेड पे का निर्धारण हो रहा है और ना ही उनका ब्रिज कोर्स करवाया जा रहा है। ब्रिज कोर्स के अभाव में ही दो साल पूर्ण हो जाने के बाद भी उनका फिक्सेशन नहीं होकर उन्हें आधे वेतन में ही आज की तारीख में नौकरी करनी पड़ रही है। अगर सक्षमता परीक्षा के आधार पर उन शिक्षकों को विशिष्ट शिक्षक बना दिया जाता है तो हर हाल में उनका बेसिक आज की तारीख में पच्चीस हज़ार होंगे और उन्हें आधे वेतन में न काम करते हुए एक सम्मानजनक वेतन पर काम करने का मौका मिल जाएगा। इन तमाम बिंदुओं पर सरकार और शिक्षा विभाग को कम से कम गंभीरतापूर्वक विचार करना चाहिए था कि शिक्षा विभाग और सरकार जब बीएड वन टू फाइव योग्यताधारी शिक्षकों के लिए ब्रिज कोर्स का प्रशिक्षण आज तक शुरू नहीं कर पाई है तो कम से कम विशिष्ट शिक्षक बनाकर इन शिक्षकों के हकों को लागू कर दिया जाए। जो आज आधे वेतन में काम करने को मजबूर है, आखिर उनके बच्चों पर क्या बीतता होगा, आखिर उनके बच्चों की पढ़ाई कैसे होती होगी, आखिर वैसे शिक्षक जो सैकड़ों किलोमीटर दूर आकर दूसरे जिलों में नौकरी कर रहे हैं, आधे वेतन से कैसे उनका पेट भरता होगा। सरकार को इन बिंदुओं पर अवश्य विचार करनी चाहिए और अविलंब कम से कम अपने विद्यालय में अगर शिक्षक हैं तो अपने विद्यालय में ही रखते हुए शिक्षकों को विशिष्ट शिक्षक का दर्जा प्रदान कर देनी चाहिए, ताकि ब्रिज कोर्स के नाम पर जो शिक्षकों का शोषण हो रहा, जिन शिक्षकों का अपमान हो रहा, उनका खोया हुआ सम्मान वापस मिल जाए और उनके बच्चे भी आधी रोटी की जगह पूर्ण रोटी खा सके। दोस्तों, ये थे आज के अहम शिक्षा विश्लेषण। आप सभी हमारे इस video को लाइक करेंगे और साथ ही साथ तमाम दोस्तों के बीच इसे शेयर भी करेंगे। और क्या है इन बिंदुओं पर आपकी राय, कमेंट में अवश्य लिखेंगे। और अब दीजिए अपने ही दोस्त एसके चौधरी को इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।